असलाम अलेकम दोस्तों टेक इन्फो को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको हर नई वीडियो जल से जल मिल सके बेसिकली आज की इस वीडियो का टॉपिक है वायरलेस नेटवर्क अडाप्टर को डॉस के जरीए रिसेट करना ताकि इसके तमाम इशू सॉल्व हो जाएं सबसे पहले हम विंडो के बटन पर क्लिक करेंगे और सर्च में क्लिक करेंगे यहां पर हम लिखेंगे cmd cmd लिखने के बाद यहां पर उपर हमारे पास command prompt आ जाएगा इसको run as administrative करके open करेंगे तब ही यह जो method है यह काम करेंगा और आपके जितने भी errors है वो solve हो जाएंगे network related और wifi की जो speed है वो भी fast हो जाएगी सबसे पहले हम यहां पर write करेंगे net sh winsock reset इससे क्या होगा इससे हमारी जो network adapter की socket है वो reset हो जाएगी इसके लिए हमें restart करना जरूरी है restart करने के बाद हम दुबारा इसको open करेंगे cmd को run as administrative में हम लिखेंगे net sh adv firewall reset और इंटर प्रेस कर देंगे इससे firewall जो है वो भी reset हो जाएगा और आपके तमाम जो net से related issue है वो solve हो जाएगे अगर आपके पास no internet आ रहा है no internet access आ रहा है तो यह सभी problems जो हैं वो सही हो जाएगे नमबर थर्ड पर हम लिखेंगे net sh branch cache reset इससे branch cache जो हम इसकी होती है network adapter की वो भी reset हो जाएगी और zero हो जाएगी इससे आपका जो network adapter है वो refresh हो जाएगा जैसे मैं यह type कर रहा हूँ इसी तरह आप भी type करके इंटर प्रेस कर दें और simply यह ok का message देगा चेक है और यह देखें उसने सभी reset कर दी है branches अब इसके बाद हम लिखेंगे net sh int ip reset अब हम basically इसके ip को भी reset कर देंगे जिससे जो भी अगर कोई problems आ रही है आपके net में तो वो बिल्कुल सही हो जाएंगी इस command के बाद हमने end पर जो command यूज करनी है वो net sh int ipv6 reset है ठीक है यह यहाँ पर हम write करने के बाद simply enter कर देंगे और यह ipv6 को भी reset कर देगा basically ip को भी reset कर देगा और जो भी problems है वो solve हो जाएंगी जैसे ही सारा process जो है वो complete होगा तो end में आपने क्या करना है exit कर देना है ठीक है यहाँ पर हम exit लिख देंगे exit का मतलब है यहाँ पर हम इसको cmd को close कर रहे हैं ठीक है जितनी भी आप जो भी आपने काम किया है वो उसकी री सेटिंग apply हो जाएगा